साथियों, कोरोना जैसे अद्रश्य और रूप बदलने वाले दुश्मन के खिलाब लड़ाई में सबसे प्रभावी हत्यार कोवीड प्रोटोकॉल है मास्क, दोगज की दूरी और बागी सारी सावधानिया उसका पालन ही है इस लड़ाई में वैक्सिन हमारे लिए सुरक्षा कबच की तरह है आज पूरे विश्व में वैक्सिन के लिए जो मांग है उसकी तुलना में उत्पादन करने वाले देश और वैक्सिन बनाने वाली कमपनिया बहुत कम है इनी गिनी है कलपना करिए कि अभी हमारे पास भारत में बनी वैक्सिन नहीं होती तो आज भारत जैसे विशार देश में क्या होता आप पिछले पचास साट साल का इतिहास देखेंगे तो पता चलेगा कि भारत को विदेशों से वैक्सिन प्राप्त करने में दसंकों लग जाते थे विदेशों में वैक्सिन का काम पूरा हो जाता था तब भी हमारे देश में वैक्सिनेशन का काम सुरू भी नहीं हो पाता था पोलियों की वैक्षिन हो, स्मॉल पॉक्स जहां गाउं में हम उसको चेचक कहते हैं, चेचक की वैक्षिन हो, हैपिटाइटिस B की वैक्षिन हो, इनके लिए देशवाश्यों ने दसकों तक इंतजार किया था जब 2014 में देश्वाश्यों ने हमें सेवा का अउसर दिया, तो भारत में वैक्षिनेशन का कवरेच, सिर्फ सिर्फ साथ परसंड के आस्पात था, साथ प्रतिशत के आस्पात था, और हमारी दृष्टी में यह बहुत चिंता की बात थी, जिस रप्तार से भारत का टिका करण कारकम चल रहा था, उस रप्तार से देश को शत प्रतिशत टिका करण कवरेच का लक्षा हासिल करने में करीब करीब 40 साल लग जाते हैं, हमने इस समस्या के समाधान के लिए मिशन इंद्रधनुष को लॉंच किया, हमने टाय किया कि मिशन इंद्रधनुष के मांदम से युद्धस्तर पर वैक्षिनेशन किया जाएगा, और देश में जिसको भी वैक्षिनेशन की जरूत है उसे वैक्षिनेशन देने का प्रयास होगा हमने मीशन मोड में काम किया और सिर्फ पांच छे साल में ही वैक्षिनेशन कवरेज 60 प्रतिशत से भढ़कर 90 प्रतिशत से भी जादा हो गई 60 से 90 यानि हमने वैक्षिनेशन की स्पीड भी बढ़ाई और दाइरा भी बढ़ाया हमने बच्चों को कई जान लेनवा बिमारियों से बचाने के लिए कई नए टिकों का भी भारत के टिका करना भ्यान का हिस्सा बढ़ा दिया हमने इसलिए क्योंकि हमें हमारे देश के बच्चों की चिंता थी गरीब की चिंता थी गरीब के उन बच्चों की चिंता थी जिने कभी टिकान लगी नहीं पाता था झाल